नहीं मुझे जाना है किसानों के साथ, नहीं मुझे आवाज उठानी है ये धोका करने वाले है किसानों के साथ मैं तो मैं किसी संगठन या किसी संगठन के नेता की वज़े से रुकने वाली नहीं हूँ मैं संगठन की मोताज नहीं हूँ इनके आदेश को मैं आदेश नहीं मानूंगी किन चंद लोगों के कहने पर ये मंच से इन्होंने ये बात कही मेरी एक आप इसे अपील मानिये या वोटिंग मानिये या अपना सैयोग मानिये मेरा सभी से एक सवाल है पहली बात तो मैं बता दूँ कि मैं आज लाइव क्यों आई हूँ मेरे देशवासी किसान भाई और यूवाओ से और मुझे किसानों की आवाज उठाने से कुछ संगठन कुछ लोग मुझे रोक रहे हैं क्योंकि मैं किसान कल मुझे पता चला था कि मुझे वहाँ आने के लिए रोक दिया रोक कह रहे हैं कि बात नहीं करनी हैं मीडिया से यह नहीं करना कुछ चंद संगठनों ने कहा है ऐसा मेरी आवाज जो है यह मेरी खुद की आवाज नहीं है यह किसानों की आवाज है क्या मैंने देश के किसानों के लिए जो अपनी आवाज उठाई है क्या वो गलत है और यह चंद संगठनों का फैसला कैसे हो सकता है क्योंकि मैंने तो पूरे देश के किसानों को अपना समर् संगटन का यूवा साथियों का फैसला के वह दूर रहे इस से किए कहते अपना को थोड़ी न अमना सबर्थन दिया था में देशाओं को तो आगे में किस ने अधिकार दीकार कि मैं आवाज उढ़ा रही हूं तो ये मुझे रोकें आज तक कोई एक ऐसी वीडियो भी नहीं है कि जिसमें मैंने किसानों के लिए गलत कहा हो या मैंने कोई गाली का सब्द मैंने इस्तेमाल करा हो हाँ हम लोग गाओं के हैं भाई हम तो गाओं की भासा जानते हैं सीधी साधी इन लोगों की तरह नहीं जानते राजनिती वाली भाजा सीधी भाजा जानते हैं तो क्या मैंने गलत किया किसानों का साथ दे करके मैं आज भी किसानों के साथ हूँ और इनके रोकने से नहीं रूकूंगे क्योंकि अगर कोई अधिकार मुझसे मेरा कैसे चीज़ सकता है और ये आप मुझे सब बता है जितने अभी देश में वेडान जितने फैस्वाहें कि पू्रंपढ़ी तूर रहें हैं मैं यह सवाल om उन्होंने मुझे आशिरवाद के रूप में अपने संगठन में जोड़ा, अब इसमें मैंने थोड़ी उनको बोला था कि तुम छोड़के चले जाओ, वो छोड़के चले गए हैं, तो और लोग BM सिंग जी भी छोड़के गए हैं, तो उनके कार्य करता कर रहे हैं न संगठन करते हैं, वो भी हट जाएंगे, कहीं ये अंदर से, हमारे किसानों के साथ में कहीं अत्याचार होने का तो एक इशारा नहीं है, कि इसको हटाओ, और यहां पर भी शड़ियन तो नहीं हो रहा है, उनके साथ कुछ दोका तो नहीं हो रहा है, क्योंकि मैंने निस्पक्ष तर में, नहीं मुझे जाना है किसानों के साथ, नहीं मुझे आवाज उठानी है, तो मैं आपकी, आपकी कहने से रुकूंगी, जो देश कान दाता है, उसके कहने से रुकूंगी, जो यूवा है, मैं उसके कहने से रुकूंगी, ना कि मैं कुछ संगटनों के कहने से कई ऐसो तो नहीं मुझे अटा करके ये लोग अंदर से कुछ किसानों के साथ में धोका कर रहे हूं कुछ लोग जो कर रहे हैं जिन्होंने इस बात की क्योंकि ये किसी एक बंदे का फैसला नहीं है कुछ चंद लोगों का फैसला है आपकी आवाज बनके मैं मीडिया से बात ना करूँ आपकी आवाज को मैं बनके जो बोलती हूँ मैं उसको ना बोलू जितने भी देश में देशवासी हैं मेरे और जितने भी युवाँ हैं जितने भी किसान बुजरुग हैं जिनोंने मुझे अपना इतना अशिरवात दिया है यह सभी का मन है कि पूरनमपंडित किसानों का समर्तन ना करे किसको इनने यह अधिकार दिया कुछ संगटनों को कुछ लोगों काए कि पूरनमपंडित की भासा से अमें दिक्कत है भाई हम तो गांवाड में मारे हैत्व ऐसी बोलते हैं बताओ इसमें कि गाउं में ऐसे बोलते हैं नहीं बोलते हैं अगर मैंने कोई अबदर व्यावार किया हो किसी के साथ मैं या मेरी मेरी भाशा में गाली हो या मैंने किसी भी नेता को या किसी भी को बिना सम्मान के मैंने बात की हो आप बताएए ना मुझे सभी लोग बताए क्या आप जितन चंद संगठनों के जो महमान हैं जो नेता हैं उनका अदेस मेरे लिए माइने रखता है उनका नहीं रखता है मेरे लिए माइने मेरे लिए आप लोगों का अदेस माइने रखता है आप बताईए मुझे कि क्या मैं आप किसान संग किसान अंदुलन को सहोग नहीं करूं क्या बताईए अगर मैं किसाना अंदुरन को सहयोग ना करूँ तो क्या आगे इन फ्यूचर यूवाओ को मेरी कोई जरूरत नहीं है क्या आप सभी बताईए मुझे क्यूं ये कहा गया मंच से कि पूनम पंडित की जो भाशा है वो दूसरी है दूसरी को दूसरी कंट्री की थोड मंच से इन्होंने ये बात कही कि पूनम पंडित को वालेंटियर्स को कराया जाता है अवगत की इनको आने से रोके किस के कहने से आप उनके नाम बताईए ना क्यूंकि मेरे मेरी मैनेज इनकी बात रखी है बहुत लोग है जो मुझे शिर्वाज देते हैं बहुत लोग है मैरे साथ में यूँवा खड़ा हुआ है मैं जानती हुँ सभी बहुत मेरे साथ में है तो वो भी तो जानना चाहते हैं कि आपने इसकी आव Kerry कि रोकिते है जो आप बता रहे कि मंच और यह बात मन्च पर जिन जिन लोगोंने मेरी दिकत जताही है मेरी वीडियो जताही है पर आपती जताई है आप बताईए ना वो उन लोगों के नाम या आपने ऐसे ही जाके मंच से बोल दिया आपने देश का इतना नदाता मुझे सपोर्ट करता यूवा सहयो करता महिला सहयो करती क्या आपने एक बार उनकी सहमती ली कि पूनम पंडित को आने से रोके ली आपन कुछ चीट करना चाहते हैं हुई छोड़के चला गया मेरी क्या गलती है इसमें बीम सिंग जी छोड़के चले गए लेकिन उनके लोग तो यहां पे है ना किसानों के लिए मैनत कर रहे हैं ना मैंने किसी जंगटन को अपना सपोर्ट थोड़ी दिया था मैंने तो यूवा आप देश की जंताकार खिसानों का जो आदेश है मैं इसको अपने सरमाते पर रखूँगे अगर आप सबी लोग कहेंगे कि आपको नहीं जाना हैं अन्दुलन में हमें आपकी कोई श़ tief नहीं है अन्दुलन में तो मैं बिलकूल नहीं जाऊंगी आपका आदेस मेरे सरमा लेकिन मैं इन लोगों कादिस क्यों मानूं कारण तो बताए एक वीडियो वो भी निकाल के लाई अगर जिस वीडियो से मेरी दिक्त है मैंने किस वीडियो में किसानों का अपमान किया किस वीडियो में मैंने अपने से बड़े का अपमान किया किस वीडियो में मैंने किसी ने हुआ हैं आने वाले कल में मेरे जैसा ही हुआ अगर आपके समर्तन में होगा आपके लिए आवाज उठाएगा तो इसका मतलब यह लोग उसकी भी आवाज को दवाएंगे अब बताईए मुझे मैंने किया क्या ऐसा आप कारण बताईए मेरी वजह से क्या वेवस्ता हुई आ आप मुझे समझाईए ना या फिर आप मेरे को बायो काट करके इनके किसानों के साथ में कुछ चीट करना चाहते हैं आप ये भी तो बताईए खारण बताईए जब पहले आप मेरे साथ में जो संगटन वहां पे हैं बहुत से लोग मेरे साथ में वीडियो में कहते थे हमा जो नेता होते हैं जो नेता बनते हैं वो लोग वहां से चोड़ चोड़ कर भागेते क्या मैं चोड़ कर भागी मेरी तब्यद खरापती मैं तुरंत आके कंटीन्यू किया के नहीं किया 29 तारीक में जिस दिन मैंने देखा महां पे इतनी पुलिस है मैंने तुरंत कंटीन्यू ओर आज तक भी मेरी इतनी तवियद गराव है मैं फिर भी कई कोई मुझे ये न बोलते फिर से की पूनंपंडित क्यों निया रही है पूनंपंडित इतने दिनों से आ रही है जब से तो इनको कोई प्रोब्लम नहीं नहीं हुई। तब से तो उनको कोई प्रावप्रिम् नहीं हुई थी। संगटनों कोुण प्रावब्लम थी। असल बात में यह है कि पूनम पंढ़े i7 को कोई दिक्कत नहीं है। सिर्फ और इसे 메ंको द्यक्त यह युवाह वह को रोकना चाता है। उनकी आवाज को दबाना चाहते है यूवा पढ़ा लिखा हो रहा है भाया तो फिर कैसे ने बोलेगा वो बताईए मेरे घाओं के जो किसान है मेरे जिले के किसान कितनी उमीद करते है मेरे राज्ये के किसान मुझसे कितनी उमीद कर रहा है मेरे देश का किसान मुझसे कितनी उमीद कर रहा उभाने वाले कलम हैं? क्यों इनों ने ऐसा किया? क्या इनों ने इनको लगा? वो और बी तो बताईए या आप हमारे साथ कुछ धोका कर रही हो मेरे जासे Сabing, Ur Charlesanne को मेरे जिए आपने धोक आये? क्यों कि आपने धोका हूई है? कारण तो बताईए मैं भी कारण जाना चाहती हूं, आप भी जानिये, सभी लोग आईए, यू वाउ से मेरा नुरोध है, आज मेरी आवाज कोई लोगों ने दवाने की कोशिश करी, क्या ये इनका प्लेट फॉर्म है, नहीं, ये हमारे देश के अनदाता का प्लेट फॉर्म है, ये हमारे देश इंबॉक्स में मैं चेक करूंगी, अगर मैंने कोई गलत नहीं किया है, अगर मैं आगे आपके लिए कुछ हूँ, आपकी आवाज में बन सकती हूँ, तो मेरा सभी सेनुरोध है कि आप इस बात को उठाईए, पूरम बंडित को क्यों रोका जा रहा है, क्या इनको अब मेर मेरे से डर लगने लगा, क्या यह चंद लोग पहले तो मुझे इन्हों ने सिर्फ एक बााना बनाया था कि पुलिस ने रोका, पुलिस रोक रही थी, ऐस ऐसे लोरो के कहने पे रोक रही थी मुझे लेकिन मैं माहूल खराब नहीं करना चाहती थी, क्यूंकि मैं नहीं चा सिर्फ एक चाय की और एक लंगर में जो बंडारा हमारा माल लगा होता है। उनके दो रोटी के गुनागार मैं हूँ और मैंने किसी से कुछ नहीं लिया, मैंने निस्पक्ष काम किया। तो फिर इनोंने मुझे क्यों रोका, क्या इन्हें मेरे बोलने से डर लगने लगा। बताईए आप मुझे, इनसे सवाल करिये, मेरा नूरोद है, 14-15 लाजार लोग मुझे देख रहे हैं, आगे भी मुझे देखेंगे, मेरा विश्वास है। आप इनसे सवाल करिये ना कि वो हमारी आवाज उठा रही है, क्यों आप रो रही हो, क्यों आप उसको रोक रहे हो, आप बोलिए ना इनसे, सबीर बोलिए, अगर आप चाहते हैं कि मैं युवाओ की आवाज बनू आगे, और मैं किसानों के साथ थी हूँ, और मैं ये अधिकार मुझसे कोई नहीं चीन सकता कोई भी संगटन मुझसे अधिकार नहीं चीन सकता कोई भी नेता मुझसे ये अधिकार नहीं चीन सकता मैं रहूंगी अगर आप चाहें चाहेंगे आगे कि मैं ऐसे ही रहूं बेबाग जैसे मैं हूँ ठीक और मैं आपकी आवाज मेरे से सीख मिलती हो किसी को तो आप भी बोले आपको भी फिर यह रोकेंगे और मैं चाहते हुं सबहीं मेरे यूवा उसनो रो दे कि अपनी बात को ज्यादा से ज्यादा रखीए और आप चाहते है कि आपके लिए मैं कुछ बोल सकती हूं या आपका कह रहें कि इसकी तो भासा में दिक्कत है भाहिया मैं गाह का इस्तमाल किया कि मैंने एक भी शब्द ऐसा कहा जो मेरे किसानों को आर्ट हुई हो युवाओ को मेरी वज़े से दुख हुआ हो कि मैंने कहा या किसी भी बड़े नेता जिनके खिलाफ आज आंदोलन चल रहा है कि मैंने उनके लिए कोई गलत शब्द इस्तमाल किया कि मैंन मेरा अधिकार कोई संगठन या कुछ संगठन के जो नेता है जो हमारे साथ में ऐसा लग रहा है मुझे इनकी इन हरकतों से कि ये धोका करने वाले हैं किसानों के साथ मैं तो मैं किसी संगठन या किसी संगठन के नेता की वज़े से रुकने वाली नहीं हूँ, मैं संगटन की मोताज नहीं हूँ, मैं अपने युवाओ के समरतन की मोताज हूँ, और महिलाओ के सहयों की मोताज हूँ, मैं किसी संगटन की मोताज नहीं, किसी दल की मोताज नहीं, जब मैं किसी पार्टी से नहीं, आज तक मैंने किसी पार्टी क उससे भे कैसा, इन्हें भे तो मुझे इसलिए है, कि ये लोग जो हमारे किसानों के साथ में धोका करने वाले हैं, और इन्हें पता है कि पूरम पंडित अपनी आवाज रख लिए हैं, और मैं वहाँ से जाने वाली नहीं हूँ, मैं वहाँ से तब तक नहीं जाने वाली आप बात करेंगे पहल करेंगे तब ही तो मैं बोल रही हूं पहल करेंगे सरकार से भी मेरा नुरोध है और जितने भी संगटन काम कर रहे हूं उनसे भी मेरा नुरोध है पहल करेंगे जब तक ये समस्या का समधान नहीं हो जाता और उसके बाद भी इनको कोई समस्या आती है किसानों को तब मैं बोलती रहूंगी अडिक रहूंगी अपनी बात में मेरा वादा में किसी की रोकने से नहीं रुकूंगी भाईया अगर मैं गलत हूँ मैं लाइव हूँ आप मुझे बताईए मेरे जिस जिस बंदे को मैं गलत लगू तो आप मुझे बताना मेरे इन बॉक्स में मैं चेक करूँगी अगर मैं गलत नहीं हूँ तो मेरे ये जो मैं लाइव आ रही हूँ इसको इतना शेयर करना इतना शेयर करना कि आने वाले कल में किसी यूवा की आवाज को ये दवाने की कोशिस करे किसी सच की आवाज को दवाने की कोशिस करे तो हजार बार ये लोग सोचे सत्रे हजार साड़े सत्रे हजार लोग मुझे देख रहे हैं और ये व्यूज बढ़ते रहेंगे कि मैं आपके साथ हूँ और मेरी रिक्वेस्ट है आपसे और मेरी विंती है कि आप जो निस्पक्ष है वो बात मुझे बताईएगा मैं सभी के कमेंट भी पढ़ती हूँ मैं सभी की वीडियو भी मैं देखती हूँ और मैं ये भी देखूँँँगी कि ये मेरा जो live है ये कहां तक पहुँचा है किस-किस ने मेरा समर्टन किया है किस-किस ने मेरी बात की देखूंगी लेकिन मुझे आपके आशिरवाद की जरूरत है यू वाओ के साथ की मुझे बहुत जरूरत है क्योंकि मुझे इनकी इस हरकत से बिल्कुल ऐसा साफ कि इसको निकालो भाईया ये किसानों की बात बहुत रख रही है क्योंकि अंदर भी तो ऐसा माजिक तत्व घुस गए है ना उनकी तो इनसे पहचान नहीं हो रहे है मेरी पहचान मुझसे पूचते है बिठा बिठा करके मेरी पहचान मुझसे पूता है उनकी तो ओ नहीं रही čहां उनको निकालो भाया BM सिंग जी छोड़ कर गएते उनके डितने लोग किसानों को अपना समर्तन करने है कितना लोग सेयोग यह कर रहे है बताये BM सिंग जी गये तो इसमे उनके समर्तन को की क्या गल्ती है वो तो अपना समरतन किसान के लिए दे रहे है ना वो चले गए अकेले बानु जी चले गए कितने लोग महां काम कर रहे है मैंने जब ये साफ कह दिया कि किसी भी बंदे से मेरा रिष्टा नहीं है जो किसानों को बीच में छोड़ कर गया है जो किसानों को इस मजदार में छोड़ कर गया है मैंने साफ कह दिया कि मेरा कोई भी व्यक्ति हो भानू जी हो इसमें कोई भी हो मेरा रिस्तब ना भानू जी से है ना बीम सिंग जी से है क्योंकि उन्होंने किसानों को यहां छोड़ा जो बात थी आप बैट के निम्टा थे आपने गलत किया तो ये भार बार इस बात पर क्यों जोड़ दे रहे हैं उनकी पदादीकारी है उनकी ये हैं उनकी भाई मैंने उनको समर्तन अपना दिया किसानों को ना कि मैंने किसी संगटन को मैं उनके यहां गई उन्होंने मुझे मुझे आशिरवाद दिया उन्होंने मुझे अपने हाप जो की जो किसानों के समर्तन बैटे वह तो क्या मैं उस आसिरवाद को नहीं लेती आप मुझे बताईए है कि किसानों के समर्तन कर रही हूं की आवाज बार-बार मैं बोल रही हूं बार-बार मैं अपना पक्ष भी रख रही हूं किसानों का पक्ष मैं रख रही हूं तो क्या यह जो मैंने किया गलत किया भई मैं तो किसानों के साथ हूं ना मैं किसी दल की मौतास थोड़ी हूं मैं किस जुरू में आई थी किसानों के पास जब पूरे भारत में मेरे वीडियो देखे जाने लगे तो मैं वहां भी गई दौरा करने के लिए जैसे जाते हैं सिंगु वोडर टीकरी वोडर सब जगह में गई तो उन्होंने मुझे वहां पे संबान किया इन्होंने नहीं किया जिन् भी किसानों के साथ हूँ और मैं रहूंगी कितनी ये कोशिश कर ले आगे भी मैं रहूंगी ये एक महिला की आवाज को दवाना चाते हैं ये किसानों की आवाज को दवाना चाते हैं इसका मंदल मतलब अंदर से कुछ शडियंत्र है तब ही तो क्योंकि मैंने तो बात ही कि बात दूंगी ये मैंने बात रखी मैंने तो कुछ बात गलत ही नहीं रखी इनको धर कि इस बात की इस बात की मुझे टेंसन है की बताओ ये इनका फैसला है या देश के किसानों का फैसला है देश के युवाओ का फैसला है कि पूरम पंडित आंदोलन में सपोर्ट नहीं कर स सकती है तो मुझे जानना है मैं जानूंगी कैसे जो नेगेटिव लोग हैं वो मुझे मेरे इन बॉक्स में करें मैसीज और जो पॉजिटिव है जिनको लगता है कि हाँ हम यह बात बोल सकते थे हमारी बात पुनम पंडित ने बोली है तो वो लोग इस वीडियो को इतना शेय करें कि हाँ मैं देख लूँ कि हाँ यह किसानों की बात नहीं थी कि पुनम पंडित को रोके यह यूवाओगी भी बात नहीं थी कि पुनम पंडित को रोके यह चंद संगठन के लोगों की बात ती जो पुनम पंडित से कष्ट महसूस कर रहे हैं यह चंद संगठनों की ब क्वेश्चेस अबीसे